हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं मेरा स्वर्ण चंपा में मैं जो खुद Contact Grafting किया था उसका अपडेट देने वाला हूं, उसका कैसा ग्रोथ अभी चल रहा है उसी के बारे में मैं ये वीडियो बना रहा हूं। दोस्तों दोस्तों अगर जो कोई भी हमारे चैनल में नए आए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपको मेरा ये Grafting और गार्डनिंग रिलेटेड सारा कुछ वीडियो पसंद आ रहा है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। दोस्तों देखिए, मेरा सारा कुछ जो Grafting Contact Grafting किया हुआ था, सारा कुछ प्रोसीजर कैसे किया था और उसका रिजल्ट सारा कुछ मैं मेरा चैनल में डाला हुआ हूँ। तो दोस्तों आप उसको जाकर देख सकते हैं। दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। दोस्तों दोस्तों मैं जब डाला था उसके बाद कोई भी अपडेट नहीं दिया था उसका रिजल्ट काटने के बाद। दोस्तों देखिए, ये Contact Grafting आपके साथ जो शेयर किया था, देख पा रहे होंगे स्वर्ण चंपा के Contact Grafting किया था। ये पूरी तरीके से गोल्डन कलर का चंपा होता है, बहुत ही सेंटेड होता है। इसका ऊपर मैं किया था दोस्तों, इसके ऊपर मैं भी Grafting करके दिखा, इसका सीड के पौधे के ऊपर एयर लेयरिंग किया, बट कोई भी टेक्निक सक्सेस नहीं हुआ। उसके बाद मैं अप्लाई किया ये Contact Grafting, और Contact Grafting में से ही इसका बहुत ही अच्छी तरीके से मेरे को रिजल्ट मिला है। दोस्तों देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैं वो Contact Grafting किया था, लगभग देखिए इसका जो छाली उतार के मैं आधा फुट का इसका जोड़ दिया था इसको दोनों। ये हमारा सीड का पौधा है और ये मैं डाली को किया हूँ, और ये कितना बड़ा डाली में मैं किया था आप देख पा रहे होंगे दोस्तों। ये लगभग छः से साढ़े छः फुट का ये डाली था, उसी के ऊपर मैं Contact Grafting किया हुआ था, जिसका रिजल्ट का अपडेट मैं दे रहा हूँ। दोस्तों देख पा रहे होंगे सारे पत्ते, पुराने पत्ते इसमें झड़ गए हैं और कैसे नया ग्रोथ आ रहा है। दोस्तों आप देखिए कितने शानदार तरीके से हमारा पौधा पूरी तरीके से ग्रोथ, देखिए सारे नोट्स में, और सारे पुराने पत्ते झड़ गए हैं पूरी तरीके से। ये रेस्ट पीरियड में था, जब विंटर ख़त्म होने के बाद ही ये देखिए कितना सारे नोट्स, ये देखिए कितना अच्छी तरीके से ग्रोथ चल। और दोस्तों देखिए इसके ऊपरी भाग में कितने शानदार तरीके से नोड निकल आया है, आप देख पा रहे होंगे पूरी तरीके से कितना हेल्दी ग्रोथ हो रहा है। देखिए दोस्तों ये है Contact Grafting का रिजल्ट, जो कि ये Contact Grafting से आप सारे पौधे को Grafting कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे सक्सेसिव रिजल्ट मिलता है आपको Contact Grafting करने से। देखिए इसका पत्ता तो कितना शानदार तरीके से ग्रोथ हो गया है, ये बहुत ही जल्दी पूरा भर जाएगा और जल्द से जल्द इसमें बर्ड्स भी आएंगे। देखिए ये इसमें साइड में जो आ रहा है ये सारे हमारे बर्ड्स है, देख पा रहे होंगे ये सारे। और भी दोस्तों एक किया हुआ मैं, देखिए इसका भी अच्छी तरीके से ग्रोथ चालू हो गया है, देख पा रहे होंगे। ये भी दूसरा पौधा है और ये दोनों पौधे में मैं एक जो बोरी आता है 25 किलो के बोरी में उसमें ट्रांसफ़र कर दिया था, क्योंकि ये दोनों ही पौधे हमारे लगभग साढ़े छः फुट के आसपास हाइट होंगे। इतना बड़ा बड़ा ब्रांच में मैं किया था, जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करना चालू हो गया है। देखिए ये और एक पौधा है, इसमें भी नया पत्ता निकलना चालू हो गया है। और देखिए ये नया सारा शूट्स निकल रहा है, ऊपर देख पा रहे होंगे, जो कि हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से सक्सेस हो गया है। इसका भी जोड़ देख लीजिए आपका, ये देखिए कितने शानदार तरीके से ये जुड़ गया है अच्छी तरीके से। ये धीरे-धीरे जैसा टाइम बीतते जाएगा ये पूरी तरीके से हमारा मिल जाएगा, पूरा जुड़ जाएगा। ये हमारा जो है सीड का ब्रांच है और ये Contact Grafting का ब्रांच है मदर प्लांट का। देखिए ये भी अच्छी तरीके से ग्रोथ हो रहा है। दोनों ही हमारे पौधे बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रोथ।
और दोस्तों हो रहे हैं।
हमारे जो ये पौधे मैं खरीद के लाया था, वाइट कलर का ये चंपा होता है, बहुत ही ज़्यादा सेंटेड होता है। ये देखिए अभी स्वर्ण चंपा हो क्या सफ़ेद चंपा, जो वाइट कलर का चंपा, सारे चंपा के पौधे में हमारा पत्ता, पुराने पत्ता झड़ जाते हैं पीला पड़कर, और नया ग्रोथ चालू होने के साथ ही साथ उसमें बहुत सारे बर्ड्स निकल आते हैं। देखिए इसका भी ग्रोथ आप देखिए, बहुत ही शानदार तरीके से ग्रोथ हो रहा है, देख पा रहे होंगे। और साथ ही साथ देखिए कितना अच्छी तरीके से बर्ड्स भी आ रहे हैं। देखिए दोस्तों ये सारे बर्ड्स है, पूरा होल ब्रांच देखिए, हमारा पौधा देखिए, देखिए कितना शानदार तरीके से ग्रोथ चल रहा है।
और दोस्तों
दोस्तों ये और एक चंपा है जो हाँ मैं खरीद के लाया था, इसका भी ये लगभग दो साल का पौधा हो गया है। ये पूरा गोल्डन कलर का ही चंपा है। ये भी देखिए इसका भी ग्रोथ अच्छी तरीके से, कितना तेज़ी से ग्रोथ सारा चल रहा है। ये अभी टाइमिंग है बहुत अच्छा ग्रोथ लेने का। देखिए दोस्तों इसमें भी तुरंत ही इसके ग्रोथ के साथ साथ थाईलैंड का चंपा है जिसको मैं काट दिया था अच्छे तरीके से, पूरा तरीके से प्रोनिंग कर दिया था, उसी के वजह से ये नया ब्रांच देखिए एक ब्रांच छोड़कर पांच पांच ठो ब्रांच में डिवाइड हो गया है, जो कि पूरी तरीके से ग्रोथ में है।
और ये बढ़ा जाएंगे।
अभी सारा ऐसे बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ चल रहा है। इसमें भी देखिए बर्ड्स आना चालू हो गए हैं, फ्लावर ये देखिए सारे पत्ते खिलते ही इसमें बर्ड्स आ जाएंगे।
तो दोस्तों ये था आज का मेरा थोड़ा सारे चंपा के ऊपर ये वीडियो और सारे मेरा अपडेट देने का वीडियो था। तो दोस्तों अगर जिसको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you friends.